एसिड के बारे में बहुत समय से कमेंट्स आ रहे थे और आप लोग जानना चाहते थे कि कोई ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें यूरिक एसिड का जिक्र हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जो नुस्खा बताने वाला हूं वो बेस्ड है दो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के ऊपर, जो कि बहुत ही आसानी से आपको अपने घर में मिल जाएंगे। तो चलिए जानते हैं इस बहुत ही लाजवाब से नुस्खे के बारे में कि ये यूरिक एसिड कैसे कम करता है, कौन-कौन से ये दो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि इसमें इस्तेमाल करने हैं, इसको कैसे बनाना है और किस वक्त पे इसको और किस तरह से इस्तेमाल करना है। दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर अविनाश, मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और मेरा मकसद है, मेरा मिशन है आपको सही रास्ता दिखाना, गाइड करना, जिससे आप एक डिजीज फ्री हेल्थी लाइफ जी सकें नेचुरल चीजों की मदद से। और इसी क्रम में आज मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही होम रेमेडी जो कि यूरिक एसिड कम करने में आपकी मदद करेगी। लेकिन उससे पहले हमें जानना जरूरी है दोस्तों कि यूरिक एसिड असल में होता क्या है। देखिए, यूरिक एसिड जो है ये एक तरह का बाय प्रोडक्ट होता है, वेस्ट प्रोडक्ट होता है, जो कि बहुत सारे खाने पीने की चीजें जो हम खाते हैं उनके डाइजेशन के बाद हमारी बॉडी में बनता है। इसके साथ साथ इंटरनली भी हमारी बॉडी यूरिक एसिड को बनाती है। लेकिन नेचुरल केस में क्या होता है, अगर हम हेल्थी होते हैं और हमारे अंदर सब कुछ ठीक होता है तो ये यूरिक एसिड हमारी किडनी से, हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट करती रहती है और ये एक नेचुरल प्रोसेस है। लेकिन अगर हमारी बॉडी के अंदर यूरिक एसिड का प्रोडक्शन बढ़ जाता है तो उसके कारण से हमारी जो किडनीज हैं वो पूरी मात्रा में इसको नहीं निकाल पाती है और धीरे-धीरे ये हमारी बॉडी के अंदर जमा होने लग जाता है। जब ये हमारी बॉडी के अंदर है तो इसकी वजह से हमारे अंदर इसके क्रिस्टल्स जमा होने शुरू हो जाते हैं और वहां पर दर्द, सूजन और गाउट जैसी शिकायत जो है वो हमें होने लगती है। अगर आपका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ रहता है तो उस केस में आपको कुछ खाने पीने की ऐसी चीजें हैं जिनका परहेज करना बहुत जरूरी होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपको अगर यूरिक एसिड हुआ है तो मीट बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, फिश बिल्कुल नहीं खानी चाहिए, एग्स बिल्कुल नहीं खाने चाहिए, मशरूम नहीं खाने चाहिए, मूंग की दाल नहीं खानी चाहिए, अरहर की दाल नहीं खानी चाहिए, आपको गोभी नहीं खानी चाहिए, आपको राजमा नहीं खानी चाहिए, आपको अल्कोहल नहीं पीना चाहिए, कोई भी ऐसी ड्रिंक आपको नहीं लेनी चाहिए जिसके अंदर एडेड शुगर होती है, मीठा नहीं आपको खाना चाहिए। इसके साथ साथ आपको पानी ज्यादा से ज्यादा पीना चाहिए जिससे कि आपकी बॉडी के अंदर जो यूरिक एसिड है वो किडनीज के थ्रू फ्लश आउट हो सके। तो ये कुछ बेसिक ऐसी चीजें हैं जो आपको सबसे पहले अपनानी होती हैं ताकि आपकी बॉडी जो है वो यूरिक एसिड को नेचुरली अपने लेवल पे ही कम करना शुरू कर दे।
इन प्रिकॉशंस के साथ साथ इन फर्स्ट एड चीजों के साथ साथ अगर आप इस होम रेमेडी को भी इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जो कि अभी मैं आपको बताने वाला हूं, तो उससे आपको और भी ज्यादा फास्ट रिजल्ट्स मिलते हैं यूरिक एसिड से छुटकारा पाने के लिए। तो चलिए अब जान लेते हैं कि इस होम रेमेडी को बनाने के लिए आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए और किस तरह से इसको आपको बनाना है। इस होम रेमेडी को बनाने के लिए आपको दो इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है। पहली है अजवाइन और दूसरी है अदरक। एक चम्मच यानी एक टीस्पून आपको लेना है अजवाइन और एक टीस्पून कसा हुआ अदरक आपको लेना है और इन दोनों ही चीजों को आपको एक ग्लास पानी के अंदर डाल के उबालना है। इतनी देर तक आप इसको उबालिए जब तक एक गिलास पानी आपका तीन चौथाई ना बन जाए। जब ये तीन चौथाई पानी आपका बचे और अच्छी तरह से उबल जाए सब चीजें आपकी, तो इसको एक कप के अंदर या ग्लास के अंदर आप निकाल लीजिए, छान लीजिए। इसमें से आधा पानी आपको लेना है सुबह नाश्ता करने के करीब आधा या एक घंटे के बाद, और आधा पानी जो आपका बचेगा उसमें से वो आपको लेना है रात को खाना खाने के आधा या एक घंटे बाद, यानी करीब करीब सोते टाइम आपको बचा हुआ जो पानी है वो इस्तेमाल करना है। दिन में दो टाइम अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे और 21 दिन तक रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो 21 दिन बाद अगर आपका जो यूरिक एसिड है वो आप चेक कराएंगे तो आपको उसमें मैजिकल डिफरेंस देखने को मिलेगा, बहुत ही डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ आपके जो जॉइंट्स में दर्द रहता है, सूजन की शिकायत रहती है, जो कि गाउट में बहुत ही आम है, उसमें भी आपको काफी ज्यादा अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, क्योंकि ये जो ड्रिंक है ये आपकी बॉडी के अंदर से टॉक्सिन्स को और यूरिक एसिड को फ्लश आउट करने में आपकी ज्यादा हेल्प करती है। इसी के साथ साथ अजवाइन और अदरक ये दोनों ही एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज रखते हैं। आपकी बॉडी के अंदर से सूजन और दर्द को कम करने में बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स इससे आपको मिलते हैं। तो 21 दिन कम से कम इस ड्रिंक को आप जरूर इस्तेमाल करिए और 21 दिन के बाद एक जादुई फर्क आपको अपने दर्द में और गाउट में महसूस होने को मिलेगा और आपका यूरिक एसिड भी कम होना शुरू हो जाएगा। अब बारी है आपके द्वारा पूछे गए सवालों की। तो पहला सवाल जो आज मैं ले रहा हूं वो है मिस्टर हितेंद्र राणा का। इन्होंने ये सवाल पूछा था मेरी वीडियो पे, जो कि थी स्पिरुलिना के बारे में। इनका कहना है कि अपनी दिनचर्या शेयर करो एक वीडियो में, क्या-क्या आप अपनी डेली लाइफ में फॉलो करते हो। तो हितेंद्र जी, मेरी लाइफ बहुत ही सिंपल सी है।
By the grace of God कोई बीमारी नहीं है तो मुझे एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बस मेरी कोशिश रहती है कि मैं सिंपल नेचुरल लाइफ जीऊं और अपने आप को कुछ एक ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व रखूँ जिससे कि कोई बीमारी मुझे आने वाले समय में ना हो। तो सबसे पहले जो मेरी शुरुआत होती है दिन की, वो होती है करीब पाँच या छह बजे। सबसे पहले उठ के मैं प्रार्थना करता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ और गॉड को याद करता हूँ। उसके बाद मैं करता हूँ करीब आधा घंटे के लिए वॉक। वॉक करने के बाद सबसे पहली जो घर आके मैं करता हूँ वो है एक गिलास हल्का गुनगुना पानी पीना। इस पानी में कभी मैं नींबू भी डाल लेता हूँ, कई बार शहद भी डाल लेता हूँ और कई बार ऐसे नॉर्मल भी पी लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों करीब आधा घंटे तक मैं अपना फ्रेश होने का जो प्रोसीजर रहता है वो करता हूँ, नहाता हूँ या अखबार पढ़ता हूँ, ये नॉर्मल चीजें करता हूँ और उसके बाद बारी आती है नाश्ते की। नाश्ते में मेरी कोशिश रहती है कि मैं कोई भी प्रोसेस्ड फूड ना लूं, कोई भी बेकरी आइटम ना लूं। हम लोग कोशिश करते हैं, मैं और मेरी वाइफ की, हम घर का बना हुआ जो नाश्ता है वही प्रीफर करें। तो इसके लिए हम लोग अक्सर पोहा बना लेते हैं, कई बार हम इडली बना लेते हैं, कई बार डोसा बना लेते हैं। साउथ इंडियन फूड एक्चुअली बहुत अच्छा होता है आपके हेल्थ के लिए, क्योंकि उसमें जो ऑयल्स वगैरह होते हैं बहुत कम यूज होते हैं और अच्छा रहता है नाश्ते के लिए, टेस्ट वाइज भी अच्छा लगता है हमें, तो वो हम ले लेते हैं। इसके साथ साथ कई बार हम हल्के फुल्का बहुत ऑयली ऑयल डाल के पराठा भी बना लेते हैं, लेकिन बहुत रेयरली वो होता है। तो कोशिश रहती है इन शॉर्ट कि हम लोग घर का बना हुआ ही खाना लें। चाय जो मैं लेता हूँ कभी भी उसमें शुगर नहीं डालता हूँ। मेरी कोशिश रहती है कि मैं फीकी चाय लूँ। शुरू शुरू में बुरी लगती थी, लेकिन अब आदत हो गई है तो वो एक अच्छी है जो मैं फॉलो करता हूँ। इसके बाद अपने ऑफिस जाता हूँ, काम पे लग जाता हूँ। दोस्तों दोपहर को नंबर आता है खाना खाने का, तो दोपहर में अपना घर का बना हुआ ही खाना लेता हूँ। चिकन ले लेते हैं, कभी नहीं तो कोई सब्जी ले लेते हैं, दाल रोटी ले लेते हैं या फिर चावल वगैरह ले लेते हैं। चावल कोशिश हमारी रहती है कि हम ब्राउन राइस लें तो ज्यादा अच्छा रहता है। उसके बाद दोस्तों शाम के नंबर में घर आने के बाद मैं करीब आधा या पौन घंटे के लिए एरोबिक एक्सरसाइज करता हूं और बहुत वेट ट्रेनिंग भी करता हूं, जिससे मसल स्ट्रेंथ भी बनी रहे, क्योंकि सारा दिन बैठने का काम रहता है। तो शाम को एक्सरसाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है और उसी से मुझे ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। अभी तक मेरा वेट भी ज्यादा लॉस हुआ है और उसके साथ साथ फिटनेस लेवल भी इंप्रूव हुआ है पहले के मुकाबले में।
एक्सरसाइज करने के बाद मैं बहुत ड्राई फ्रूट्स लेता हूँ और उसके साथ मैं ले लेता हूँ एक कप, या तो ब्लैक कॉफी या फिर ब्लैक टी या फिर कभी कभी कहवा भी हम ले लेते हैं। तो ये एक ऐसा प्रोसीजर है जो कि अगर एक्सरसाइज करने के बाद मैं लेता हूँ ये चीजें खाने पीने की, तो उससे एनर्जी बॉडी में आ जाती है, एक अच्छी फीलिंग आती है। उसके बाद बारी आती है डिनर की, तो डिनर सवेरे हम लोग कर लेते हैं, लगभग सात आठ बजे तक मैक्सिमम हमारा डिनर हो जाता है। डिनर में कोशिश रहती है हल्का खाना खाने की, ज्यादा कोई नॉन वेज आइटम्स नहीं लेने होते हैं, कुछ मीठा बिल्कुल मैं लेता ही नहीं हूं और कोशिश रहती है कि रात का खाना जितना हल्का रहे उतना ही रहे। रात के खाने के बाद मैं कुछ भी और सोते समय नहीं लेता हूं बिल्कुल भी, और आपको भी नहीं लेना चाहिए। और रात को फिर इसी के साथ आराम से बहुत देर टीवी देख के या बच्चों के साथ खेल के सो जाता हूं। तो ये एक नॉर्मल सी मेरी लाइफ है, जैसे ही शायद आप लोग भी जीते होंगे। इसी तरह से कुछ तो ऐसा बहुत स्पेशल नहीं है जो मैं फॉलो करता हूँ, कोई ऐसे स्पेशल सप्लीमेंट्स नहीं है जो लेता हूँ, कोई ऐसे बहुत स्पेशल नुस्खे नहीं है जो लेने की ज़रूरत है। बस एक नॉर्मल सिंपल लाइफ जीता हूँ जिससे by the grace of God अभी तक फिट हूँ और उम्मीद है कि आगे भी फिट ही रहूंगा। अगला जो सवाल है वो पूछा है तबस्सुम जी ने। तबस्सुम ने पूछा है, लंबा सा सवाल है इनका। तबस्सुम पूछती है, सर शुरू में तो तारीफ ही लिखी है, मैं क्वेश्चन बताता हूं आपको। और एक सवाल है, मुझे थायराइड है, मेरा वेट 78 केजी हो गया है, मैं अपना वेट कैसे कम करूं प्लीज बताएं। पहले मेरा वेट शादी से पहले 54 था, जब मैं प्रेग्नेंट हुई तो मुझे थायराइड आ गया। डॉक्टर ने बताया कि टैबलेट लीजिए, मैंने टैबलेट ली, मेरे बेटे हुआ, उसके बाद जो मेरा वेट तो ही चला गया। शादी के तेरह साल हो गए हैं, बताइए वेट कैसे कम करूं और थायराइड की टैबलेट 50 एमजी ले रही हूं। तबस्सुम जी, मुझे लगता है कि आपको शायद हाइपोथायरॉयडिज्म है, क्योंकि उसी में मोस्टली वेट गेन होता है। तो अगर आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से वेट गेन हो रहा है और आप 50 एमजी ले रही हैं, तो सबसे पहली चीज तो आप ये करिए कि अपना थायराइड प्रोफाइल चेक कराइए कि 50 एमजी लेने से आपका जो थायराइड है वो नॉर्मल हो रहा है या नहीं हो रहा है। चांसेस आर हाई कि आपको 50 एमजी से भी प्रॉपर रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं और आपका थायराइड अभी भी कम है। अगर ऐसा है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, पहले टेस्ट करा के, और उसको देखिए कि थायराइड की टैबलेट की जो डोज है वो की जरूरत तो नहीं है। अगर आपका जो थायराइड प्रोफाइल है वो खराब आ रहा है, अभी भी अभी भी लो आ रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली आपका वेट कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आपका थायराइड प्रोफाइल सही आ रहा है, उसके बावजूद भी वेट जा रहा है, तो उसके कुछ और रीजंस हो सकते हैं। कुछ रीजंस तो ऐसे हो सकते हैं कि आप शायद कोई फिजिकल एक्टिविटी ज्यादा नहीं करती होंगी, या फिर आपके खाने पीने में आप ज्यादा नॉन वेज आइटम्स लेती होंगी, या फिर ज्यादा मीठा आप खाती होंगी, या फिर बीइंग अ वुमन आपके अंदर कुछ ऐसे हार्मोनल चेंजेस में भी आ रहे होंगे। कई बार पीसीओएस की एक प्रॉब्लम होती है, अब पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, तो उसकी वजह से भी वेट गेन होना शुरू हो जाता है। तो बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जो कि आपके अंदर हो सकते हैं। तो उसके लिए आपको प्रॉपर अपने टेस्ट कराने, चेकअप कराना और उसके बाद ही ये पता लग पाएगा कि आपका वेट जो है वो किसी बीमारी की वजह से है या फिर जनरली आपके खाने पीने की वजह से है। लेकिन what ever the case is, सबसे पहले कोशिश बेसिक चीजों पे स्टिक रहने की करिए। सबसे पहले कोशिश करिए कार्बोहाइड्रेट्स कम से कम लेने की, मीठा बिल्कुल दीजिए, वॉक करना शुरू करिए, एक्सरसाइज करनी शुरू करिए, पानी ज्यादा से ज्यादा पीजिए और इसके साथ साथ रात को जो है खाना कम से कम सोने से दो घंटे पहले जरूर ले लीजिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और इसमें बताया गया है जो नुस्खा था। अगर आपका यूरिक एसिड रहता है तो उसको आप जरूर ट्राई करेंगे और ट्राई करने से I am sure कि आपको फायदा भी जरूर होगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अगर आपके कुछ सवाल हैं तो वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में आपका ही सवाल ले लिया जाए। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। वीडियो से जाने से पहले, यहां से हटने से पहले, दूसरी वीडियो चालू करने से पहले, अगर इस चैनल पर आप नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको समय रहते नोटिफिकेशन भी मिल जाए और आप हमारी आने वाली वीडियोस को टाइमली देख भी पाएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करिएगा।